महाराष्ट्र में किसानों की समस्या कम होती नहीं दिखाई दे रही। कभी भारी बारिश से फसलों को नुकसान तो कभी उपज का सही दाम नहीं मिलने से किसान परेशान। असल में राज्य के किसान इन दिनों प्याज का सही दाम न मिलने के विरोध में आंदोलन भी कर रहे हैं। इस बीच सोयाबीन की कीमतें भारी गिरावट के साथ कारोबार करती दिखाई दे रही हैं। राज्य में सोयाबीन नकदी फसल है, ऐसे में बाजार भाव कम होने से उत्पादक निराश हैं। खरीफ सीजन में सोयाबीन दूसरी सबसे बड़ी नकदी फसल है। मराठवाड़ा में भी सोयाबीन की सबसे ज्यादा खेती की जाती है। अब जब सोयाबीन की कटाई शुरू हो गई है तो किसानों को की, की चिंता बढ़ गई है, क्योंकि सोयाबीन के दामों में गिरावट आ रही है। इस समय कई मंडियों में सोयाबीन का रेट ग्यारह सौ रुपये से लेकर तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल देखने को मिल रहा है। किसानों का कहना है कि साल इस साल भारी बारिश के कारण सोयाबीन की खेती की लागत काफी बढ़ गई है। ऐसे में सीजन की शुरुआत में ही सोयाबीन के भाव में आई गिरावट से सोयाबीन किसान चिंतित है। सीजन की शुरुआत में ही किसानों को मिली निराशा। इस साल खरीफ सीजन की शुरुआत से बारिश में देरी के कारण सोयाबीन उत्पादकों को दोहरी बुआई करनी पड़ी थी। फिर अत्यधिक बारिश से सोयाबीन की फसलों को अधिक नुकसान पहुंचा। खरीफ सीजन के दौरान पिछले कुछ दिनों में हुई भारी बारिश से सोयाबीन को काफी हद तक नुकसान हो चुका है। कई क्षेत्रों में भारी बारिश के कारण तैयार फसल भी नष्ट हुई है। वहीं अब सीजन की शुरुआत में ही किसानों ने सोयाबीन का भाव उनको कम मिल रहा है। पिछले साल के सोयाबीन सीजन के अंत में सोयाबीन की कीमतों में रिकॉर्ड बढ़ोतरी दर्ज की गई थी। हालांकि इस मूल्य वृद्धि से किसानों ने ज्यादा व्यापारियों को सबसे ज्यादा फायदा हुआ था। मौजूदा कीमतों को देखकर लगता है कि किसानों के सपने धराशायी हो गए हैं। वर्तमान में किसान काफी चिंतित है क्योंकि सोयाबीन के भाव 1100 से 3000 की रेंज पर कारोबार करते दिखाई दे रहे हैं। अमरावती जिले के रहने वाले किसानों का कहना है कि उन्होंने सात क्विंटल सोयाबीन का तीन हजार रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से भाव मिला है। ऐसे में वो कह रहे हैं कि हम अपनी लागत तक नहीं निकाल पा रहे और इसकी खेती करने में हमें कुल बीस हजार के आसपास का खर्च आया है। बाजार में इतना कम रेट मिलेगा तो हमारी आर्थिक स्थिति कैसे बढ़ेगी। और वहीं औरंगाबाद की मंडी में भी एक अक्टूबर को सिर्फ 600 क्विंटल सोयाबीन की आवक हुई और जिसका न्यूनतम मूल्य ग्यारह सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा और अधिकतम दाम दो हजार रुपये, तो वहीं औसत दाम सोलह सौ रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। वहीं जलगांव में उनसठ क्विंटल सोयाबीन की आवक हुई और जहां न्यूनतम दाम साढ़े सैंतीस सौ प्रति रुपये प्रति क्विंटल रहा तो अधिकतम तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल दर्ज किया गया। वहीं औसत भाव तैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल ही देखने को मिला। नागपुर में एक क्विंटल सोयाबीन की आवक हुई जहां न्यूनतम दाम अठतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल रहा तो अधिकतम दाम अठतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल ही देखने को मिला। Bureau report, market times TV.